जिस प्रकार एक वृक्ष की जड़ें उसके बढ़ने और फलदायी होने में सहायक होती हैं, इसी प्रकार एक इंसान का जीवन उसके संस्कार, उसके साथी और उसके विश्वास के आधार पर निर्भर करता है। जिस ओर हमारे जीवन का आधार है, बस वहीं से हम अपने रास्ते चुनते हैं और फिर उन पर चलने के कारण अपनी निर्धारित मंजिल पर पहुँचते हैं। अब ये हमारे ऊपर निर्भर करता है कि हमने शैतान के अंधेरे या परमेश्वर के पवित्र रोशनी में अपनी जड़ बनाई है। हमारे जीवन में बीज और मिट्टी सही कैसे हो कि हमारी जड़ें भी मजबूत हों, आज हम इसी विषय पर बात करेंगे। सुनते हैं परमेश्वर का वचन।
परमेश्वर का वचन हमने संत लूका की इंजील उसका छठा अध्याय उसकी तरतालीस आयत से लिया है, फोर्टी थर्ड वर्स। यहाँ इस प्रकार लिखा है, कोई अच्छा पेड़ नहीं जो निकम्मा फल लाए, और ना कोई, ना तो कोई निकम्मा पेड़ है जो अच्छा फल लाए। हर एक पेड़ अपने फल से पहचाना जाता है, क्योंकि लोग झाड़ियों से अंजीर नहीं तोड़ते और ना झड़बेरी से अंगूर। भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बातें निकालता है और बुरा मनुष्य अपने मन के बुरे भंडार से बुरी बातें निकालता है, क्योंकि जो मन में भरा है वही उसके मुंह पर आता है। जब तुम मेरा कहना नहीं मानते तो क्यों मुझे हे प्रभु हे प्रभु कहते हो? परमेश्वर के वचन को पढ़े और सुने जाने से आशीष हो। आमीन।
एक विश्वासी की मजबूत जड़ का अर्थ क्या है कि एक विशाल पेड़ की तरह दुनिया के आंधी तूफान उसे हिला ना सके।
परमेश्वर प्रभु यीशु ने, अ, लूका आठ की ग्यारह में जो तरह तरह की जमीन के बारे में उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि बीज परमेश्वर का वचन है। परमेश्वर के वचन को हमारे अंदर बो दिया जाता है हर एक विश्वासी में, और जो बोने वाला पवित्र आत्मा परमेश्वर है। हर एक विश्वासी को जो पौलुस रसूल ने हमें कहा है, पहला कुरिन्थियों, आ, सोलह अध्याय उसकी तेरहवीं आयत में उन्होंने कहा, जागते रहो, विश्वास में स्थिर रहो, पुरुषार्थ करो, बलवंत हो। जागते रहो, विश्वास में बने रहो। जो लेबनान के सडार के जो पेड़ थे, जिनके, जिनका इस्तेमाल किया गया सोलोमन के द्वारा जो भवन बनाया गया परमेश्वर का उसके लिए, और यरूशलेम जो राजा के भवन बनाए गए उनके लिए इस्तेमाल किया, वो जो पेड़ हैं बहुत ऊंचे होते हैं और पेड़ एक सौ बीस फुट तक ऊंचाई, ऊंचाई तक चले जाते हैं, और जो उनकी जड़ें हैं तकरीबन तीस से पैंतीस फुट नीचे जमीन में चली जाती हैं। इस प्रकार वो पेड़ बहुत ही मजबूती से धरती में पकड़ा जाता है और वो किसी भी तरह के फिर जो तूफान है, जो इस, अ, हवाएं चलती हैं, उनका सामना कर सकता है और स्थिरता में बना रहता है।
जितना पेड़ ऊंचा है उतना ही वो मजबूत है, और क्योंकि वो ज्यादा बड़ा है तो उसमें लकड़ी भी उतनी ज्यादा निकलती है। इसी प्रकार एक विश्वासी भी अपने जीवन में वही फल लाता है जो कि परमेश्वर के में जुड़ा हुआ है, और जो वो काम करता है वो स्वर्ग, स्वर्ग राज्य के कामों के फिर अनुसार चलने लग जाता है। भजन संहिता पहला अध्याय तीसरी आयत में आशीषित वो है जो उस वृक्ष के समान है जो आ, बहती नालियों के किनारे लगाया गया और अपनी ऋतु में फलता है, जिसके पत्ते कभी मुरझाते नहीं, जो कुछ है पुरुष को सफल होता है, जो कुछ करता है सफल होता है। इस प्रकार वही इंसान सफल है जो परमेश्वर के वचन में जुड़ा हुआ है और उसमें उसकी जड़ें हैं। यूहन्ना चार की चौदह के अनुसार प्रभु यीशु ने सामरी औरत को याकूब के कुएं पर उस जल के बारे में बता दिया जो वो देते हैं। उसकी पहली जो खूबी है वो कहते हैं जो उस जल में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा फिर वह अनंत काल तक प्यासा ना होगा। He will never thirst. दूसरा वो कहते हैं जो जल मैं उसे दूंगा वह उसमें एक सोता बन जाएगा जो अनंत जीवन के लिए उमड़ता रहेगा। उसके अंदर एक स्प्रिंग ऑफ वाटर बन जाएगा जो एवरलास्टिंग लाइफ, अनंत काल के जीवन के लिए उसमें चलेगा। हर एक विश्वासी को मुक्ति का वायदा किया है प्रभु यीशु ने और अनंत काल के जीवन का वायदा किया है, क्योंकि यूहन्ना एक की बारह के अनुसार हम विश्वास में परमेश्वर के बच्चे कहलाने का हक पा लेते हैं प्रभु यीशु जो हमारे रिडीमर है, मुक्तिदाता, उनके कारण। जो फिर वो सोता जो हमारे अंदर आता है, पवित्र आत्मा परमेश्वर की हजूरी का है जो हमारे अंदर आ जाते हैं। फिर वो हमें दूसरों के लिए भी जो हम वचन का मैसेज लेके जाते हैं उस जल के हम उसको जल देने वाले बन जाते हैं, परमेश्वर के प्यार का जल। और यही एक फल है जो हमारे जीवन के द्वारा हम परमेश्वर के लिए पैदा करते हैं। मत्ती सात की सोलह सतारह आयत में प्रभु यीशु ने किसी इंसान की जो नेचर है उसके बारे में उन्होंने कह दिया कि जो वो फल लाता है उसके अनुसार उसकी नेचर होती है। वो कहते हैं सात की सतारह, हर एक अच्छा पेड़ अच्छा फल लाता है और निकम्मा पेड़ बुरा फल लाता है। Every good tree and bad tree, compare कर दिया उन्होंने। मूसा को परमेश्वर ने इजरायलियों को प्रॉमिस लैंड में ले जाने से मना कर दिया, लेकिन इसके कारण वो निराश नहीं हुआ, वो उनका आत्मिक लीडर बनने से रुक नहीं गया। व्यवस्था विवरण की किताब उसने लिखी उसके बाद में, और उसमें उसने ये सब बातें लिख दी जो परमेश्वर ने उसे बताई थी। पूरा उसने उसमें ब्यौरा दे दिया। यहोशू 24 की चौदह पंद्रहवीं आयत में इसी प्रकार यहोशू को भी जब उसका मिशन लोगों को प्रॉमिस लैंड में ले जाने का तकरीबन खत्म हो गया था, तब उसने उन्हें कहा, यहोशू ने उन्हें कहा कि 24 की 14 के अनुसार कि पहले उसने कहा यहोवा की सेवा करने, अगर तुम्हें, पहले कहते हैं यहोवा की सेवा करो, फिर वो कहता लेकिन अगर तुम्हें यहोवा की सेवा करनी बुरी लगे तो आज चुन लो कि तुम किसकी सेवा करोगे, चाहे उन देवताओं की जिनकी सेवा तुम्हारे पुरखा महानद के उस पार करते थे। लेकिन फिर वो आगे कहता है परंतु मैं तो अपने घराने समेत यहोवा ही की सेवा नित्य करूंगा। उसे यकीन है कि मेरा घराना भी मेरे पीछे पीछे उस बात को मानेगा, क्यों वो उसने अपने बच्चों को भी ये सिखाया, उनकी जड़ उसने कायम कर दी है। यहोशू मूसा का असिस्टेंट 40 साल के लिए रहता है, जबकि मूसा उन्हें लीड करके आ रहा है। उसके बाद में तकरीबन 20 साल तक वो इजरायलियों का लीडर बनता है, जबकि वो उन्हें प्रॉमिस लैंड में लेके जाता है। इस पूरे दो चालीस साल के दौरान वो एक नजदीकी का रिश्ता देखता है मूसा का परमेश्वर के साथ, और वो अपना भी वो खुद डेवलप कर लेता है। मूसा ने यहोशू को चुना था जब वो एक, एक लड़का था अपना असिस्टेंट बनाने के लिए, और 40 साल तक उसने ये रोल निभाया। निर्गमन 33 की 11 के अनुसार परमेश्वर मूसा के साथ आमने सामने बात करते थे। यहोवा मूसा से इस प्रकार आमने सामने बातें बातें करता था जिस प्रकार कोई अपने भाई से बातें करे। और मूसा तो छावनी में लौट आता था, पर यहोशू नामक एक जवान जो नून का पुत्र और मूसा का सेवक था, वह तंबू में से ना निकलता था। जो मिलाप का तंबू जो मूसा ने लगाया था, यहोशू उसी में रुक जाता था। प्रभु यीशु अपने चेलों से थोड़ी आगे जाके प्रार्थना कर, करने लग जाते थे, लेकिन चेलों को वो सुनाई देता था क्या कह रहे हैं वो, उनके बातें उन्हें सुनाई देती थी। यहोशू इसी प्रकार मूसा के साथ जो चालीस साल चालीस दिन माउंट साइनाई पर दो बार रहा, और चालीस साल का जो उसका पीरियड था मूसा का असिस्टेंट बनकर, उसने सब कुछ सुना जो परमेश्वर उससे मूसा से बात करते थे, और इसमें उसकी एक जड़ बन गई, उसकी फाउंडेशन बन गई, उसकी नेम बन गई, जिसके कारण फिर वो परमेश्वर के प्यार और उसके वचन में पूरी तरह से जुड़ गया। पतरस रसूल को बहुत लोग ब्रैश कहते हैं कि अभी वो तो एकदम उतावलेपन में काम करते हैं, लेकिन वो अपने पाप भरी प्रवृत्ति के बारे में और परमेश्वर की पवित्रता के बारे में पूरी तरह समझते थे। लूका पांच की पहली आठ आयत में प्रभु यीशु एक बड़ी भीड़ को गेनेसरत की झील के किनारे पर सिखाते हैं। भीड़ ज्यादा होने के कारण वो पतरस रसूल की किश्ती में आ जाते हैं और उसे फिर वो पुलपिट की तरह इस्तेमाल करते हैं और प्रचार करते हैं। आखिर में वो पतरस को बोलते हैं कि चलो गहरे में और जाल डालो। सारी रात उन्होंने कोशिश की लेकिन अभी एक भी मछली नहीं पकड़ी। पतरस मछुआरा है, लेकिन फिर भी वो प्रभु यीशु के कहने के अनुसार जाल डाल देता है। और जाल जब डालता है तो वो देखता है कि एक अद्भुत मछलियों का झुंड उसमें आ जाता है, जबकि थोड़ी देर पहले सारी रात एक भी मछली वहां नहीं उन्हें मिली। और फिर वो अपने दोस्तों को बुलाता है सहायता के लिए। जो नेट हैं, जो मछली पकड़ने के जाल हैं, वो भरते नहीं हैं। दोनों किश्तियां पूरी तरह भर जाती हैं और वो डूबने को हो जाती हैं। और पतरस फिर अपनी उस हालत में देखता है परमेश्वर की महिमा जो प्रभु यीशु में प्रकट हो रही है और अपनी पाप की प्रवृत्ति को। फिर वो कह देता है, या प्रभु मुझसे दूर चले जाओ क्योंकि मैं पापी आदमी हूं। ये उसका ह्यूमिलिटी, उसका नम्र स्वभाव है जो उसकी आत्मिक तरक्की को आगे बढ़ने में सहायता करता है। और फिर वो फल लाता है और प्रभु यीशु में एक स्ट्रांग जड़ें पकड़ लेता है। वही प्रभु यीशु फिर उनके चट्टान और गढ़ बन जाते हैं। और फिर वो अपने जीवन के तरह तरह के चैलेंजेस को सामना करने के लिए तैयार हो जाता है। और आखिर में यह माना जाता है जब उसे क्रूसीफाई किया जाना था तो उसने कह दिया, नहीं मुझे सिर ऊपर करके नहीं, प्रभु यीशु की तरह नहीं, मुझे उल्टा लटका दो सलीब, उस सलीब के ऊपर। और इस प्रकार जब विश्वास की जो फाउंडेशन उसने बनाई थी, जो नींव उसने बनाई थी प्रभु यीशु में, उसकी सुरक्षा बन जाती है। और फिर वो जो दुनिया के हर तरह के उसके ऊपर ये तूफान आते हैं, आंधियां आती हैं, ट्रायल आते हैं, टेम्पटेशंस आते हैं, उससे बचा रहता है। इसी प्रकार यहोशू जैसे बना, जैसे मूसा बना, जैसे पतरस बना, इसी प्रकार हम लोग भी जब इस प्रकार निर्भर होने लग जाते हैं परमेश्वर के ऊपर, प्रभु यीशु के ऊपर, तो हमारी जड़ें भी नीचे जाने लग जाती हैं गहराई तक। जितना फिर हम उसको ढूँढने की कोशिश करते हैं, उसे मिलाप करने की कोशिश करते हैं, उतनी हमारी जड़ें गहरी होती जाती हैं और हम मजबूती में चलने लग जाते हैं। हर तरह के चैलेंज का सामना करने के लिए फिर हम तैयार होते जाते हैं और बल पाते जाते हैं।
हम अपनी फाउंडेशन या जड़ विश्वास में कैसे गहरी करते हैं कि फिर जीवन और प्रार्थना दोनों में सही दिशा पर बनी रहे?
लूका छह के सैंतालीस से उनचास तक प्रभु यीशु ने विश्वास में दो तरह के लोगों को कंपेयर किया, उन्हें दो बिल्डर्स के साथ मिला दिया। वो कहते हैं जो उनके पास आता है, उनके वचनों को सुनता है और फिर उनकी वचनों को मानता है, वो ऐसा है जिसने के गहरी नींव खोदी चट्टान के ऊपर और उस पर उसने घर बनाया। और जो इस प्रकार का घर है वो इस जीवन के जो फ्लड वाटर, जो बाढ़ आती है, ट्रायल्स की बाढ़ आती है, हमारी टेम्पटेशंस की बाढ़ आती है, उसको सह लेता है, कहीं गिरता नहीं और विश्वासी खड़ा रहता है। दूसरा वो है जो सुनता है लेकिन मानता नहीं है, और फिर वो ऐसा बिल्डर है जिसने अपना घर बनाया जिसकी कोई गहराई, उसकी कोई नींव नहीं थी, और जो ही वो बाढ़ आती है इस संसार की परेशानियों की, उसका घर गिर जाता है, उसका विश्वास टूट जाता है और वो विश्वास से मुड़ जाता है। भजन संहिता 18 की दो में राजा दाऊद का विश्वास मजबूत है, इसलिए वो कह सकता है बिल्कुल विश्वास के साथ, वो कहता है यहोवा मेरी चट्टान और मेरा गढ़ और मेरा छुड़ाने वाला है, मेरा ईश्वर मेरी चट्टान है जिसका मैं शरणागत हूँ। वो उसी का शरणागत है, क्योंकि राजा दाऊद ने परमेश्वर को ता लिया है विश्वास में। विश्वास में उसका पूरा मजबूत है, क्योंकि छोटे होते हुए अपने पिता की भेड़ों को चराते हुए उसने एक शेर का सामना किया, एक भालू का सामना किया है, इस प्रकार के और खतरों का सामना किया है। परमेश्वर की उसने स्तुति की है। वहां पर वो चरवाहा होते हुए परमेश्वर के गीत गाता है और उनकी जो हजूरी है उसको महसूस करता है, उसके अधीनगी में चलता है वो। कुलुस्सियों की पुस्तक दूसरा अध्याय उसकी छह से आठ आयत। पौलुस रसूल ने हमें सिखाया कि जो सही तरीके से सीखते हैं वो पहला तो ये है कि प्रभु यीशु में अपने जीवन को जो जिन्होंने ग्रहण कर लिया है उसी में चलते रहो। वो कहते हैं आपने ग्रहण किया प्रभु यीशु को, उनकी शिक्षाओं में उसमें चलते रहो। Rooted and built up in him, उनमें विश्वास में जड़ पकड़े हुए उसी में चलते रहो और उसी में जड़ पकड़ते और बढ़ते जाओ। जैसे तुम सिखाए गए हो उसी प्रकार चलो। दूसरा वो कहते हैं पवित्र आत्मा परमेश्वर और वचन की जो शिक्षा है उसके अनुसार अपने जीवन को ढालो। फिर तीसरा वो कहते हैं विश्वास में दृढ़ होते जाओ और अधिकाधिक धन्यवाद करते रहो। परमेश्वर का धन्यवाद करो हर परिस्थिति में, अपनी अधीनगी में वो अपनी अधीनगी उनके उनके सामने ले आओ। और कोई अधिकार नहीं है, राइट्स क्लेम नहीं हम कर रहे हैं, उनके अधीन होकर उनके अनुग्रह की हम आशा रखते हैं। चौथा है, वो कहते हैं कोई तुम्हें उस तत्व ज्ञान और व्यर्थ धोखे के द्वारा अपने अहेर ना बना बना ले जो मनुष्यों की परंपराओं और संसार की आदि शिक्षा के अनुसार से हो। टेस्ट करो, जो ऐसी संसारिक शिक्षाएँ हैं, जो झूठी फिलॉसफी है, उसे रिजेक्ट कर दो और प्रभु यीशु में बने रहो। मत्ती सात की पंद्रह में प्रभु यीशु ने भी यही हमें वार्निंग दी। उन्होंने कहा जो झूठे प्रचारक हैं, फॉल्स प्रॉफिट्स हैं, झूठे भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो जो भेड़ों के बेस में तुम्हारे पास आते हैं, परंतु अंतर में वो फाड़ने वाले भेड़िए हैं। वो भेड़िए हैं, उनसे बच के रहो। यहूशी जो यहूदी विश्वास में लोग थे उनमें तीन कैटेगरी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन गई थी, फरीसी, सदूसी और लीडर्स। चौथा स्क्राइब थे जो कि वचन की कॉपी करते थे। और इनका जो ध्यान था वो लोगों से ऑनर प्राप्त करना, उनसे उनकी पहचान लोगों में बनाने में उनका ध्यान लगा रहता था। इनमें से कुछ लोग फिर विश्वास में भी आ गए और उन्होंने फिर ये पहली जो चर्च में कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी कि किसी भी विश्वासी को, नॉन जो ज्यू है, उसे विश्वास में आने के लिए पहले सुन्नत करानी पड़ेगी। आज भी चर्च में इस प्रकार की गलत शिक्षाएँ चलती हैं और हम देखते हैं अपने चर्च के अंदर। दूसरा तीमुथियुस तीसरा अध्याय सोलहवीं आयत में पौलुस रसूल ने तीमुथियुस को सिखा दिया कि जो भी वचन है, संपूर्ण पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है। प्रेरणा उन्होंने कहा गॉड ब्रीद, परमेश्वर द्वारा सांस इसमें फूकी गई है। जो यहाँ ग्रीक भाषा का शब्द है वो है थियोपनेस्टोस। थियो का मतलब है गॉड, परमेश्वर, और नेओ का मतलब है सांस या इंस्पायरेशन, सांस या उनके उनके द्वारा सिखाया जाना। जब परमेश्वर ने सब कुछ बनाया तो उसने मिट्टी की एक ढेरी के अंदर सांस फूंक दी और वो इंसान बन गया। इसी प्रकार जब वचन लिखा गया तो पवित्र आत्मा परमेश्वर ने लिखवाया। वो अलग अलग राइटर्स हैं, लंबे समय में उन्होंने लिखा है, लेकिन जो वचन का सेंट्रल थीम है वो वही है। पवित्र आत्मा परमेश्वर राइटर हैं इस सबके और वही लिखाते हैं अलग अलग लोगों के द्वारा। जब हम इस प्रकार परमेश्वर के उस बल और शक्ति से भरे हुए वचन के ऊपर अपना ध्यान लगाए रखते हैं तो उनकी जो पवित्र महिमा की रोशनी है वो हमारे अंदर से काम करने लग जाती है और हमें आहिस्ता आहिस्ता बदलने लग जाती है। इब्रानियों की पुस्तक उसका बारहवां अध्याय उसकी दूसरी आयत में आ, लिखने वाले ने लिखा है, वो विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहो।
प्रभु यीशु जो हमारे ऑथर और फिनिशर हैं विश्वास के, उनके तरफ देखते रहो। उनकी तरफ देखना है, जो संसारिक बातें जो हमें डिस्ट्रैक्ट करने वाली हैं उनसे नजर हटाकर अपना ध्यान प्रभु यीशु पर केंद्रित करना और फिर उनके ऊपर से किसी तरह से भी अपनी नजर ना हटाना, विश्वास में उनके साथ जुड़े रहना। वो हमारे विश्वास के ऑथर और फिनिशर, पूरा करने वाले भी वही हैं और शुरू करने वाले भी वही हैं, सिद्ध करने वाले भी वही हैं, तो करता भी वही हैं। इसका मतलब है वो करता है तो स्टार्ट पॉइंट भी, भी हमारे साथ है। जब जीवन हमारा शुरू हुआ, जब हमारा जीवन समाप्त होना तब भी हमारे साथ ही होंगे, क्योंकि वो अल्फा और ओमेगा हैं। फिलिप्पियों की पुस्तक पहला अध्याय छठी आयत में पौलुस रसूल फिर हमें ये विश्वास देते हैं, जिसने तुम में अच्छा काम आरंभ किया है वही उसे यीशु मसीह के दिन तक पूरा करेगा। परमेश्वर हमें विश्वास में लाए हैं और हमें उन्होंने प्रभु यीशु का पार्टनर बना दिया है ताकि हम शैतान के कामों को नष्ट करने में लग जाएं। हर एक विश्वासी का एक डेजिग्नेटेड रोल है और वो अपने बल में कभी भी पूरा नहीं हो सकता जब तक हम परमेश्वर के बल और उनके अधिकार में नहीं चलते हैं। जब उनके साथ हम नजदीकी के रिश्ते में जुड़ जाते हैं तब फिर हम उनकी आशीषों को पाने लगते हैं। इसके बिना हम उनकी आशीष भी नहीं पा सकते। भजन संहिता सैंतीस की चौथी पांचवी आयत में भजनकार ने यह कह दिया एक आशीषित जीवन के बारे में। उसने कह दिया, यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा। अपने मार्गों की चिंता यहोवा पर छोड़ और उस पर भरोसा रख, वही पूरा करेगा। उस पर भरोसा रख। जब हम ये करने लग जाते हैं तब फिर हम अपने सब रास्ते उनको समर्पित कर देते हैं। उनकी नजदीकी के रिश्ते के द्वारा उनके अनुयायी बनकर उनकी, उनमें हम फिर जड़ पकड़ लेते हैं। एजेकियल नबी को परमेश्वर के भवन से पानी की नदी आती हुई दिखाई दी। फिर उसने देखा एजेकियल सैंतालीस की बारह आयत में उसने देखा कि उस पानी के रास्ते साइडों में नदी के दोनों तरफ पेड़ लगे हुए हैं। और वो पेड़ कैसे हैं? तो कहते हैं पेड़ आ, जो उनका पत्ते हैं वो भी नहीं मुरझाते हैं और उनका फल कभी भी फेल नहीं होता है और हर महीने वो नया फल लाते हैं। और यही बात जो ये भविष्यवाणी है यूहन्ना रसूल को प्रकाशित वाक्य बाईस की दूसरी आयत में जब नया यरूशलेम आ जाता है तो उसमें से यही दिखाई गई है। हम हमारे जीवन में भी ये शुरू हो जाता है जब हम उस सच्ची दाखलता में जुड़ जाते हैं, प्रभु यीशु में जुड़ जाते हैं, तो हमारे जीवन में भी फिर ये फल आने लग जाते हैं। और जब हम ये कंटिन्यूअस जो फल आना है हमारे जीवन में, ये किसी इस कारण नहीं कि हम किसी अच्छी बातों में जुड़े हुए हैं, अच्छे काम कर रहे हैं, लेकिन इसलिए है क्योंकि हम परमेश्वर के भवन से, परमेश्वर के घर से, स्वर्ग से वो जो मन्ना आ रहा है उसे हम पा रहे हैं।
परमेश्वर से हम उनके वचन के द्वारा, प्रार्थना के द्वारा, आराधना के द्वारा जुड़े होते हैं तो ये मन्ना हमें मिलता रहता है, हमें बल देता है और फिर हम उनके द्वारा दिखाए रास्तों पर चलने लग जाते हैं। इजरायलियों को मन्ना हर दिन सवेरे कलेक्ट करना लेना पड़ता था, सिर्फ सबत वाले दिन उन्हें यह नहीं था, क्योंकि उस दिन उन्हें आराधना और परमेश्वर के साथ जुड़ना होता था। इस जो गर्म देश है, अगर पानी किसी पेड़ को ना दिया जाए तो वो एक दो दिन तो वो सूख जाता है। इसी प्रकार जब हम परमेश्वर के वचन के साथ नहीं जुड़ते हैं सवेरे, तो हमारा विश्वास भी मुर्दा होने लग जाता है, हम परमेश्वर से दूर होने लग जाते हैं। मार्कुस ग्यारह की चौदह में प्रभु यीशु ने जो अंजीर का पेड़ है उसके, उसका जीवन को उन्होंने काट दिया। उन्होंने ये कह दिया, इसके बाद तेरा फल कोई ना खाए। प्रभु यीशु में जीवन है और वही इस दुनिया, इस दुनिया की ज्योति है। जिसका हाथ, जिसके ऊपर से उनका हाथ हट गया तो अंधेरा उसके जीवन में निश्चित है। और जो ये उनकी ये आशीष की सप्लाई नहीं पाता है वो अच्छा फल कभी नहीं ला सकता है, और फिर वो सड़ा हुआ फल ही लाएगा, क्योंकि शैतान के अधीन आ जाता है। हमें ये फ्री विल दी गई है कि हमने क्या चुनना है, कहाँ हमने अपने आप को जोड़ना है, क्या हमने वचन, परमेश्वर के वचन में जुड़ना है और परमेश्वर के पुत्र के द्वारा वो मन्ना प्राप्त करना है जो जीवता वचन है, और इसके द्वारा फिर हमें पवित्र आत्मा परमेश्वर में भी जुड़ना है, और क्या हमें शैतान के कामों में चलना है। परमेश्वर की guidance, उनके बल जो पवित्र आत्मा परमेश्वर द्वारा हमें मिलता है, वही हमें उस रास्ते पर पहुंचाता है जहां प्रभु यीशु हमें ले जाना चाहते हैं। अफसियों की पुस्तक तीसरा अध्याय बीस इक्कीस आयत में पौलुस रसूल ने जो हमारा सोर्स ऑफ पावर है उन्होंने ये दिखा दिया, उन्होंने ये कह दिया वो ऐसा समर्थी है कि हमारी विनती और समझ से कहीं अधिक काम कर सकता है, उस समर्थ्य के अनुसार जो हम में कार्य करता है, उस समर्थ्य के अनुसार हमारी इमेजिनेशन से कहीं ज्यादा कर सकते हैं वो। दूसरा तीमुथियुस पहला अध्याय सातवीं आयत में पवित्र आत्मा परमेश्वर को बताते हैं वो बल की आत्मा, प्यार और आत्म संयम की आत्मा है, जो कि फिर हमें परमेश्वर के लिए यूजफुल होने में सहायता कर, कर देते हैं, हमें फलदायी बनाने लग जाते हैं। और इसके बिना कौन ऐसी अद्भुत आशीषें पा सकता है पवित्र आत्मा परमेश्वर के बिना। जितना हम उस सोर्स के नजदीक जाने लग जाते हैं उतनी हमारी गहरी जड़ें होती जाती हैं, और इस प्रकार फिर हम सिर्फ स्किन डीप उस विश्वास में नहीं, अधीनगी में गहराई में उनके साथ जुड़ जाते हैं और फलदायी होते हुए हर तरह के आशीषें पाने लग जाते हैं।
परमेश्वर में जड़ पकड़ना किस लिए आवश्यक है और इसका सही रास्ता क्या है?
अय्यूब का टेस्ट बहुत भयानक था, सब कुछ उसका नष्ट हो गया और जो उसके तीन मित्र थे वो भी उसे ब्लेम करने लगे कि तेरे जीवन में कोई छुपा हुआ पाप है। फिर भी अय्यूब ने 19 अध्याय 25 आयत में कह दिया, मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है और वह अंत में पृथ्वी पर खड़ा रहेगा। फिर भी उसे विश्वास है अपने रिडीमर के ऊपर, परमेश्वर के ऊपर। जिस प्रकार एक पेड़ फिर तरह तरह के तूफानों को सह सकता है क्योंकि उसकी जड़ें गहरी हैं, इसी प्रकार जब हमारा विश्वास मजबूत और गहरा होता है तब हम भी फिर इस प्रकार के जीवन के जो ट्रायल्स एंड टेम्पटेशंस हैं उनको परमेश्वर के बल में सह सकते हैं और विजयी हो सकते हैं। दानियल की पुस्तक तीसरा अध्याय सतारहवीं आयत में दानियल के तीन को सोने की मूर्ति के सामने ना झुकने के कारण राजा नबूकदनेस्सर ने उस सात गुना धधकती हुई आग की भट्टी में डलवा दिया। डलवाने से पहले उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंट के साथ कह दिया, दानियल की पुस्तक तीसरा अध्याय उसकी सतारह आयत, उन्होंने कहा हमारा परमेश्वर जिसकी हम उपासना करते हैं हमको धधकते हुए भट्टे की आग से बचाने की शक्ति रखता है, वरन हे राजा वह हमें तेरे हाथ से भी छुड़ा सकता है। फिर वो आगे कहते हैं अगर ना भी छुड़ाए तब भी हम नहीं झुकेंगे। उनका विश्वास इतना गहरा है, छुड़ा सकता है, लेकिन किसी कारण से ना छुड़ाए तब भी हम झुकेंगे नहीं, इसको हम उसी परमेश्वर की आराधना करेंगे। हमें चुना गया है फलदायी होने के लिए। यूहन्ना पंद्रह की पांच में प्रभु यीशु ने आ, हमारी उस जड़ को गहरी गहराई में होने के लिए कहा, मैं दाखलता हूं, तुम मेरी टहनियां हो, जो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें वही अच्छे फल लाता है, क्योंकि मेरे बिना तुम कुछ भी नहीं कर सकते, उनके बिना कोई कुछ कर भी नहीं सकता है। तीसरा ये है कि हम पाएं डिसर्नमेंट की शक्ति, ताकि हम कहीं धोखा ना खाएं। मत्ती चौबीस की चौथी पांचवी आयत में, मत्ती चौबीस की चौथी पांचवी आयत में प्रभु यीशु ने कह दिया, सावधान रहो क्योंकि तुम्हें कोई भरमाने ना पाए, क्योंकि बहुत से ऐसे होंगे जो मेरे नाम से आकर कहेंगे मैं मसीह हूं। उन्होंने कहा मेरे जाने के बाद में बहुत लोग आएंगे। और इसी प्रकार के लोग आज हैं भी चर्च में जो अपने आप को सुपरनैचुरल शक्तियों से भरा हुआ कहते हैं और अपने अपने पीछे लोगों को जोड़ना चाहते हैं, प्रभु यीशु से नहीं जोड़ना चाहते हैं। ये बातें हैं जिनके लिए हमें जरूरी है कि हम हमारी जड़ प्रभु यीशु में मजबूती में हो। अब पांच तरीके हैं जिनके द्वारा हम इन जड़ों को मजबूत कर सकते हैं। पहला है कि अपने जीवन के हर परिस्थिति में, हर एरिया में अपने आप को प्रभु यीशु को अपना मास्टर मानकर उनके समर्पित हो जाओ। मत्ती छह की चौबीस में और प्रभु यीशु ने कहा कोई दो मास्टर को सर्व नहीं कर सकता है, क्योंकि लॉयल्टी एक के साथ दूसरे के ऊपर, दूसरे से छोड़ने के साथ ही बनेगी। दूसरा तरीका है वचन की गहराई में चलो, वचन के ऊपर ध्यान लगाओ। यहोशू पहला अध्याय आठवीं आयत में यहोशू को कहा गया कि वचन की पुस्तक के ऊपर अपना ध्यान लगाए रखना, और फिर उसने कहा कि ऐसा ही करने से तेरे सब काम सफल होंगे और तू प्रभावशाली होगा, तेरे काम सफल होंगे तो प्रभावशाली होगा, ये उन्होंने कह दिया। और ये नहीं कि हम सिर्फ सक्सेस के लिए करते हैं या अपने अच्छे जीवन के लिए ही करते हैं, ये हमारी जिम्मेवारी बन जाती है। होशे की पुस्तक उसका छठा, उसका चौथा अध्याय उसकी छठी आयत में, होशे उसका चौथा अध्याय उसकी छठी आयत में परमेश्वर ने हमें ये कह दी, कह दिया कि मेरे लोग मेरे ज्ञान के बिना नष्ट हुए जाते हैं। और ज्ञान का जो सोर्स है वो पवित्र आत्मा परमेश्वर है। बुद्धि और ज्ञान सिर्फ पवित्र आत्मा परमेश्वर से मिलती है। तीसरा है हम आराधना करें, प्रार्थना में जुड़ें ताकि हम बुद्धिमान हों और परमेश्वर की इच्छा को जान सकें। अफसियों की पुस्तक उसका पांचवां अध्याय, अफसियों की पुस्तक उसका पांचवां अध्याय उसकी उन्नीस आयत में पौलुस रसूल ने कहा, आपस में भजन और स्तुति गान और आत्मिक गीत गाया करो और अपने अपने मन में प्रभु के सामने गाते और कीर्तन करते रहो। प्रभु के सामने भी करो और आपस में भी भजन गाते रहो ताकि तुम विश्वास में बने रहो। ये परमेश्वर के साथ और आपस एक दूसरे के साथ नजदीकी का रिश्ता बनाने के बारे में है ताकि हम आशीष में बने रहें। चौथा है जो हमारे दोस्त और जिनके साथ हम चलते उनको भी हम देखें। भजन संहिता पहला अध्याय दूसरी तीसरी आयत में हम देखते हैं, जिस प्रकार पेड़ गलत जगह पर लग जाता है तो फिर उसके पत्ते सब उसको खत्म हो जाता है और वो नष्ट होने लग जाता है। हम विश्वासियों को भी इसी प्रकार अपने जो साथी हैं, हमारे साथ कौन है, उनके जीवन के फल क्या हैं, उनको देखकर हमें जुड़ना है। साथियों को फिर हमें ध्यान से परखना है। पांचवा है परमेश्वर की अधीनगी में आओ। मत्ती पांच की तीसरी आयत में जो सबसे पहला सरमन प्रभु यीशु ने माउंट पर दिया, बिएटिट्यूड्स, उसकी तीसरी आयत में कहते हैं, धन्य है वे जो मन के दीन है, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। मन के दीन होना है आ, अपने आप को नम्रता में चलना, किसी और तरह की गरीबी का नहीं है ये। भजन संहिता इक्यावन उसकी सतारह आयत में आ, राजा दाऊद ने जो पाप के बाद उसने ये लिखा है, वो कहता है टूटा मन परमेश्वर के योग्य बलिदान है। टूटा हुआ मन, नम्रता का मन। फिर जब हम इस प्रकार परमेश्वर के सामने आते हैं अब फॉरगिवनेस मांगते हुए, पाप से छुटकारा पाने की सहायता मांगते हुए, तब उनकी तरफ और नजदीकी में जाते हैं। यूहन्ना तीन की सतारह में परमेश्वर का प्यार जो जाहिर हुआ है, परमेश्वर के पुत्र को उन्होंने दुनिया को कंडेम करने के लिए नहीं भेजा है, लेकिन इसलिए कि पापी मुक्ति पाएं और वो परमेश्वर के साथ दोबारा जुड़ जाएं, वो सच्ची दाखलता से जुड़ जाएं। उनका प्यार हमें ये चॉइस देता है कि हम उनके साथ जुड़ें, अनंत काल का जीवन पाएं, या फिर हम शैतान के पीछे लगे रहें, इस दुनिया के कामों में लगे रहें और नरक में जाएं। चॉइस हमारी हो जाती है। आइए हम प्रार्थना करें। पिता परमेश्वर, क्या ही धन्य हैं आप कि आपने अपने बेटे को यहाँ भेज दिया, सच्ची दाखलता, और पवित्र आत्मा परमेश्वर द्वारा हमें उनसे जोड़ दिया ताकि हम फलदायी हों। सहायता कीजिए पवित्र आत्मा परमेश्वर कि हम वचन में आपके बल और शक्ति में चलते जाएं और दिन प्रतिदिन फिर हम अच्छे फल लाने वाले बने और हमारे जीवन के द्वारा आपको महिमा मिले। पिता परमेश्वर, सब कुछ प्रभु यीशु के पवित्र नाम में मांगते हैं, आमेन, आमेन, आमेन।
परमेश्वर ने स्वर्गदूतों को राज्य का अधिकार नहीं दिया, बल्कि ये केवल हमें ही दिया गया है। शैतान के अधिकार में जाने के बाद हमारे पास बस एक ही रास्ता है कि हम अपने आप को परमेश्वर के पुत्र, जो एक अडिग चट्टान है, उन पर आधारित हो जाए, ताकि जीवन का कोई भी तूफान हमें हिला ना सके। Thank you so much for joining us. See you next time. Stay blessed. Shalom.